अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा जंक्शन transistor. तो इससे पहले हमने पढ़ा था डायोड, यानी कि जो हमारे पास डायोड्स होते हैं वो दो टर्मिनल डिवाइस होता है, यानी कि it is a two terminal, इसके पास दो टर्मिनल होते हैं। तो इस दो टर्मिनल डिवाइस को हम कहते हैं डायोड। अगर हम इसी डायोड को और एक्सटेंड कर लेंगे, यानी कि थ्री टर्मिनल बनाएंगे, तो हमें मिलेगा एक और डिवाइस जिसे हम कहते हैं transistor. <clears throat> तो transistor होता है थ्री टर्मिनल। कौन सा डिवाइस होता है? थ्री टर्मिनल सेमीकंडक्टर डिवाइस, क्योंकि इसे हम सेमीकंडक्टर से बनाते हैं। तो ये थ्री टर्मिनल डिवाइस होता है। तो डायोड को हमने पहले ही बताया है कि जब हम एक पी टाइप सेमीकंडक्टर लाते हैं और उसे एन टाइप सेमीकंडक्टर के साथ जोड़ते हैं तो हमें मिलता है एक पीएन जंक्शन डायोड। तो पी को हम क्या करते हैं, यानी कि इसमें हम ट्राइवैलेंट इंप्योरिटीज ऐड करते हैं, और जो हमारा एन टाइप होता है उसमें हम पेंटावैलेंट इंप्योरिटीज ऐड करते हैं। तो इस तरह से हमें मिलता है एक पीएन जंक्शन डायोड। तो इसके पास दो टर्मिनल होते हैं, एक तो पी होता है इसके पास और दूसरा एन होता है, यानी कि अगर हम इसे ज्वाइन कर सकते हैं तो यहां से और यहां से हमें दो टर्मिनल डिवाइस मिलता है। तो अगर हम इसी डिवाइस को, यानी कि जो हमारे पास डायोड है इसी को एक्सटेंड कर लेंगे तो बनाएंगे थ्री टर्मिनल सेमीकंडक्टर डिवाइस। तो कैसे बना सकते हैं हम इसे? अगर हमारे पास मान लो पी टाइप जो है, यानी कि दो पी टाइप है, पी टाइप्स यानी कि टू थिक एक्सट्रिंसिक, यानी कि अगर हमारे पास पी टाइप हो गए या एन टाइप होंगे, मान लो ये दोनों थिक है बट दो है, in terms of it is these are two, तो दोनों एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर है। तो अगर हम लेंगे पी टाइप सेमीकंडक्टर, दो थिन थिक लेयर्स लेंगे और इनके दरमियान हम एक और लेयर ऐड कर लेंगे। मान लो ये हमारा यहां तक पी है और यहां भी हमारा पी है, तो अगर इसके बीच में हम एन टाइप एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर डाल देंगे तो हमारे पास एक नया डिवाइस आएगा जिसके पास थ्री टर्मिनल्स होंगे। एक तो ये टर्मिनल होगा, दूसरा ये टर्मिनल होगा और तीसरा ये टर्मिनल होगा। तो डायोड को ही हमने एक्सटेंड किया तो हमने हमें मिला यहां से एक और नया डिवाइस जिसके पास थ्री टर्मिनल्स है। इस थ्री टर्मिनल डिवाइस को हम कहते हैं transistor. ऐसा भी कर सकते हैं कि अगर हमारे पास दो थिक लेयर्स होंगे, यानी कि मोटे लेयर्स होंगे एन के, तो ये हमारा एन है और ये भी हमारा N है। तो इसके बीच में हम डालेंगे एक P type extrinsic semiconductor. तो हमें फिर से थ्री टर्मिनल डिवाइस ही मिला, बट इस वक्त इसका ये N है, ये भी N है और ये P है। तो फिर से हमें एक थ्री टर्मिनल डिवाइस मिला जिसे हम कहते हैं transistor. तो इसको हम कहते हैं pnp transistor, और जो ये बना इसे हम कहते हैं npn transistor. तो अब हमारे पास हमने क्या किया कि जो डायोड ही था उसे एक्सटेंड किया, यानी कि हमने पहले क्या लिया कि हमने इसके दो थिक लेयर्स लिए, मोटे लेयर्स लिए किसके, पी टाइप की, और उनके दरमियान सैंडविच की, यानी कि इसके दरमियान बीच में हमने एक थिन लेयर ऐड की जो किसकी थी, एन टाइप की थी। तो जब हमने पी टाइप के थिक लेयर्स में एक एन टाइप थिन लेयर ली तो हमें यहां से एक थ्री टर्मिनल डिवाइस मिला जिसे हम कहते हैं transistor, बट इसका नाम होगा pnp transistor. तो ऐसे ही हमने यहां से दो एन के थिक लेयर्स लिए और उनके बीच में क्या किया, एक थिन लेयर ऐड की जो किसकी थी, वो थी पी की। तो हमें यहां से फिर से एक transistor मिला, that is three terminal device, उसका नाम हमने रखा npn transistor. अगर हम सिंबॉलिकली इसे डिनोट करेंगे तो अगर हम पहले लिखेंगे, हम इसे सिंबॉलिकली ऐसे भी डिनोट कर सकते हैं, ये ऐसे, ऐसे और ऐसे। तो यहां से इसका अपना टर्मिनल निकलेगा, यहां से इसका अपना टर्मिनल निकलेगा और ये इसका तीसरा टर्मिनल होगा। तो हमारे पास रहे इसके तीन टर्मिनल्स। अब ये कौन सा टाइप है, इसे हम डिफरेंशिएट कैसे कर सकते हैं। मान लो हमने ऐसे ही दोनों बनाए हैं pnp और npn transistor, तो ये फिर से बनाएंगे एक और transistor, यानी कि थ्री टर्मिनल बनाएंगे इसके। ये रहा एक टर्मिनल, ये दूसरा टर्मिनल और ये इसका तीसरा टर्मिनल। तो अब npn और pnp कौन सा रहेगा, पहले अगर हम बनाएंगे, मान लो ये हमारा npn transistor है और ये जो हमारा है ये this is pnp transistor, यानी कि ये, ये अगर हम सिंबॉलिकली इसे डिनोट करेंगे और ये सिंबॉलिकली ऐसे डिनोट होते हैं। तो कैसे, यानी कि जो हम एरो इस पे डालते हैं, यानी कि एरो हमेशा होना चाहिए P से N की तरफ, तो एरो हेड ऐसा होना चाहिए, यानी कि जो एरो होगा वो हमेशा emitter पे रहेगा। इसके थ्री रीजन जो बनेंगे अभी एक्सप्लेन करेंगे, ये emitter होता है, इसे base कहते हैं और इसे collector कहते हैं। तो जो एरो हेड होना चाहिए वो हमेशा P से N की तरफ होना चाहिए। तो अगर हम यहां देखेंगे तो P से N की तरफ ऐसे बनाना है एरो हेड, क्यों बनाना है? क्योंकि ये जो emitter होता है यानी कि it is always at emitter, यानी कि जो एरो हम बनाएँगे वो हमेशा emitter की तरफ होना चाहिए, यानी कि या तो वो emitter से टुवर्ड्स base की तरफ होगा या base से टुवर्ड्स emitter की तरफ ही होगा। यानी कि फ्रॉम पी टू एन यहाँ से ऐसे लिखेंगे हम pnp transistor में, तो एरो ऐसे लिखेंगे, यानी कि emitter से base की तरफ जा रहा है। और अगर हम npn transistor में देखेंगे तो ये पी से एन की तरफ होना चाहिए, but always at the emitter. तो इससे क्या होता है कि ये जो हम emitter पे रखते हैं, यानी कि जो हमारा एरो हेड होता है it is always at the emitter. तो ये क्या डिनोट करता है, यानी कि जो हमारा एरो हेड होता है, arrow head denotes direction of conventional current, यानी कि जो कन्वेंशनल करंट होगा इस transistor में उसकी डायरेक्शन कहां से कहां तक होगी, तो कन्वेंशनल करंट की डायरेक्शन यही डिनोट करता है। अगर हम यहां देख लेंगे P N P N transistor में, तो इसका मतलब है कि अगर ये emitter है, ये base और ये हमारा collector, ऐसे ही यहां ये emitter है, ये हमारी base है और ये हमारा collector है। तो हमेशा एरो हेड कहां से, यानी कि emitter की तरफ होना चाहिए, या तो टुवर्ड्स emitter होगा या यानी कि फ्रॉम base टू emitter या फ्रॉम emitter टू base होगा। अगर यहां हम देख लेंगे यहाँ, यहाँ ये base से emitter की तरफ है, तो इसका मतलब है कि जो हमारी base होगी तो base is positive, यानी कि it is more positive than the emitter. तो इस केस में base ज्यादा पॉजिटिव होगी एज कंपेयर टू emitter के, यानी कि ये भी पॉजिटिव या नेगेटिव हो सकती है, बट इससे कम होगी, यानी कि इस केस में base ज्यादा पॉजिटिव होगी एज कंपेयर टू emitter. अगर हम इस केस में देखेंगे तो यहां से ये कन्वेंशनल करंट की डायरेक्शन ऐसे है, यानी कि emitter टू base, तो इस वक्त जो हमारा emitter है वो ज्यादा पॉजिटिव होगा, यानी कि it is positive with respect to base, यानी कि ये पॉजिटिव है विथ रेस्पेक्ट टू base. किस केस में? pnp transistor में। In case of npn transistor base is more positive than the emitter. तो ऐसे हमने देखा कि हमने एक डिवाइस बना लिया जिसके पास तीन टर्मिनल्स होंगे अब, यानी कि तीन टर्मिनल्स में या तो हमारे पास पी दो मोटे होंगे और एन इसमें सैंडविच करेंगे, वो जो थिन लेयर होगी। तो इस तरह से हम ये pnp और npn transistor बना सकते हैं। अब इसमें ध्यान किस बात का रखना है कि एरो कहां से कहां तक होना चाहिए। तो in case of npn transistor it is from base to emitter, यानी कि एरो हेड हमेशा emitter की तरह ही होगा, यानी कि टुवर्ड्स उसी की तरफ होगा। तो अगर हम यहां देख लेंगे तो हम क्या कहेंगे कि जो base हमारी है वो ज्यादा पॉजिटिव है एज कंपेयर टू emitter, इसी वजह से एरो emitter की तरफ है। अगर हम pnp transistor में देख लेंगे तो हमारा जो emitter है it is more positive with respect to base, that is why कि हमने डायरेक्शन टुवर्ड्स base दी है इसकी।
तो अब हमारे पास एक थ्री टर्मिनल डिवाइस बन गया। तो इसमें टर्मिनोलॉजी हम कौन सी यूज करेंगे, यानी कि इसमें जो हम बता रहे हैं कि ये जो emitter होता है, base होती है और collector होता है, इनमें क्या डिफरेंस होती है और ये कौन सा काम करते हैं। तो अब लिखेंगे हम कि इस transistor में जो टर्मिनोलॉजी यूज हम करेंगे। तो टर्मिनोलॉजी ऑफ ए transistor, तो हमने देखा कि हमारे पास इसके तीन रीजन्स होते हैं। एक होता है emitter. तो अगर हम यहां एक transistor बनाएंगे, ये रहा pnp, मान लो हमने pnp transistor बना लिया है। तो जो लेफ्ट रीजन होगा इस transistor का, यानी कि लेफ्ट रीजन, तो लेफ्ट रीजन को हम कहते हैं, लेफ्ट रीजन को हम कहते हैं emitter. That is emitter जो होगा वो लेफ्ट रीजन होगा। अब इसमें कौन सी खासियत होती है इस emitter में? Emitter जो होता है it is left region of a transistor. तो इसकी जो डोपिंग होती है हैवीली डोप्ड, हैवीली डोप्ड, यानी कि जो इसमें हम इंप्योरिटी ऐड करते हैं वो सबसे ज्यादा इंप्योरिटी हम इसी में ऐड करते हैं। फिजिकली अगर हम देखेंगे का इसका साइज जो होता है, फिजिकली, फिजिकल साइज जो इसका होगा वो स्मॉल होगा एज कंपेयर टू collector. जो इसका राइट रीजन होगा, physical size is smaller as compare to, to collector. जो इसका राइट रीजन होगा उससे इसका साइज जो है वो कम होता है। बट डोपिंग जो इसकी होती है वो सबसे ज्यादा होती है, क्योंकि इसका मेन काम होता है कि चा-, जो चार्ज कैरियर्स होंगे, चाहे हम npn बनाएंगे या pnp बनाएंगे, तो इसका मेन मकसद होता है कि चाहे इसमें इस वक्त होल्स ज़्यादा होंगे क्योंकि पी टाइप है, तो इसका मेन काम होता है to supply these charge carriers towards the collector. तो इसका काम होता है, इसीलिए इसमें डोपिंग ज़्यादा होती है, क्योंकि इसका मेन जो काम होता है, the main work is to supply the electrons towards the collector. तो इसका मेन फंक्शन क्या होता है? सप्लाई करना, supply charge carriers, चाहे इलेक्ट्रॉन्स होंगे एन में या होल्स होंगे पी में, तो इसका काम है supply charge carriers towards the collector. इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट रीजन आता है, यानी कि ये था हमारा emitter लेफ्ट रीजन, तो इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट रीजन आता है यानी कि मिडल रीजन, तो उस मिडल रीजन को हम कहते हैं base. जो मिडल रीजन है इसे हम कहते हैं base. तो ऐसे ही लिखेंगे कि base it is the middle region. जो इसकी डोपिंग होती है यानी कि इसमें लेस डोपिंग होती है, यानी कि लेस डोप्ड, यानी कि इंप्योरिटी इसमें कम हम ऐड करते हैं। और फिजिकल साइज जो इसका होता है स्मॉल होता है, यानी कि ये बहुत ही थिन होती है base, यानी कि up to ten raised power minus six metres इसकी थिकनेस होती है। इसके अलावा अगर हम चार्ज यानी कि ये देखेंगे साइज तो वो बहुत ही कम होती है एज कंपेयर टू किसके, emitter और collector के। तो इसका काम होता है कि जो यहाँ से होल्स आएंगे या इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होंगे उनके साथ कंबाइन होना है और एक करंट बनाना है जिसे हम कहेंगे base करंट, जो अभी हम आगे देखेंगे। तो इसके बाद होता है हमारा तीसरा रीजन। तो तीसरा रीजन होता है collector. अब अगर हम collector को देखेंगे, ऐसे ही एक्सप्लेन करेंगे, तो collector क्या होता है, it is the right region, यानी कि जो राइट रीजन होगा transistor का, तो it is right region. दूसरा, इसमें जो डोपिंग होती है वो कम होती है एज कंपेयर टू emitter के, यानी कि डोपिंग जो अगर हम इसकी देखेंगे तो doped, doping is less as compare to emitter, यानी कि जो emitter है उसके मुताबिक इसकी, यानी कि विथ रेस्पेक्ट टू that इसकी जो डोपिंग लेवल होती है वो कम होती है। बट फिजिकली ये सबसे बड़ा रीजन होता है transistor में। तो अगर हम फिजिकली इसका साइज देखेंगे तो इसका साइज जो होता है सबसे ज्यादा होता है as compare to emitter and base, तो साइज is large. और इसका मेन काम क्या होता है, जैसे इसका मेन काम था emitter का टू सप्लाई, तो इसका काम होता है टू कलेक्ट these, electrons होंगे या होल्स होंगे तो उनको कलेक्ट करना। तो इसका मेन जो काम है इस collector का, it is <coughs> because it is name indicators that it is collector, its main function is to, to collect charge carriers, to collect charge carriers. जो भी चार्ज कैरियर्स होंगे सीसी, वो उन्हें इसे कलेक्ट करना है। तो ये थे हमारे transistor में जो टर्मिनोलॉजी हम यूज करेंगे कि emitter होता क्या है और उसके बाद base क्या होती है और collector क्या होता है। इसके बाद अगर हम इस transistor से कोई काम करना चाहेंगे, यानी कि जो हम आउटपुट लेंगे इससे, तो उसके लिए हमें इसे प्रॉपर biasing मोड में लाना है। यानी कि जो हमारे pnp होंगे या npn transistors होंगे, उन्हें कैसी पोलैरिटी यानी कि कैसी वोल्टेज देनी है, P को किसके साथ जोड़ना है, N को किसके साथ, यानी कि जो हमारे <coughs> emitter होंगे उसे किसके साथ जोड़ना है, base को किसके साथ जोड़ना है और collector को किसके साथ जोड़ना है। तो अब हम देखेंगे transistor biasing. तो biasing में हम क्या देखते हैं कि कैसी पोलैरिटी चाहिए इसे, transistor को कैसी पोलैरिटी देनी है। क्योंकि हमने अब देखा कि जो हमारे पास ये एक transistor मिल रहा है, अभी pnp transistor है, तो ये हमारा emitter है और ये हमारी base और ये हमारा collector. तो emitter और base के दरमियान एक जंक्शन क्रिएट होता है, यानी कि जो हमने डायोड में ही पढ़ाया है, क्योंकि पीएन जो जंक्शन होता है यानी कि एक डायोड है और npn दूसरा डायोड है, तो हमने दो डायोड उसको कंबाइन किया है जिसकी वजह से हमें एक transistor मिला। तो इनके दरमियान जो जंक्शन होगा उसे हम कहेंगे emitter base junction. और जो base और collector के दरमियान ये वाला जंक्शन रहेगा, इस जंक्शन को हम कहते हैं collector base junction. तो अब हमारे पास दो जंक्शंस है, एक तो हमारे पास emitter और base के दरमियान एक जंक्शन है, बाउंड्री जो इन्हें सेपरेट कर रही है। दूसरा collector और base के दरमियान हमारे पास दूसरा जंक्शन आ रहा है जो दोनों फिक्टिशियस बैटरीज का काम करेंगी। तो ऐसे हमारे पास दो जंक्शंस होते हैं, एक emitter base junction होता है, दूसरा collector और base का जंक्शन होता है। तो प्रॉपर biasing के लिए यानी कि to get the output from this transistor, तो transistor के लिए हमें कौन सी पोलैरिटी यूज करनी है। तो सबसे पहले जो हम रूल लिखेंगे कि जो हमारा emitter और base वाला जंक्शन होगा, यानी कि emitter base junction, तो इसे हमेशा किस मोड में रखना होता है, इसे हमेशा फॉरवर्ड मोड में रखना होता है, यानी कि फॉरवर्ड बायस्ड मोड में। तो हमेशा इसे फॉरवर्ड biasing देनी होगी। ये है रूल नंबर फर्स्ट, यानी कि जो P होगा, P type semiconductor, इसे पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी के साथ ज्वाइन करना है, और जो N है उसे हमेशा यानी कि N type semiconductor को हमेशा नेगेटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी के साथ जोड़ना है। तो ये होता है हमारा पहले कि जो transistor biasing करनी है हमें, तो emitter base junction को हमेशा फॉरवर्ड biasing मोड में हमें ऑपरेट करना है। इसके बाद जो दूसरा रूल है, यानी कि जो collector और base का जंक्शन है, यानी कि collector base junction. तो collector base junction को हमेशा रिवर्स बायासिंग मोड में ऑपरेट करवाना है, यानी कि इसे हमेशा रिवर्स बायासिंग में ऑपरेट कराना है। तो तब जाके एक transistor की प्रॉपर बायासिंग होती है, हमें राइट पोलैरिटी मिलती है। यानी कि रिवर्स बायासिंग में हम क्या करते हैं, जो पी सेमीकंडक्टर होता है उसे हम नेगेटिव टर्मिनल के साथ जोड़ते हैं और जो हमारा एन होगा उसे हम पॉजिटिव टर्मिनल के साथ जोड़ते हैं। तो ये होती है हमारी रिवर्स बायासिंग और ये होती है हमारी फॉरवर्ड बायासिंग। अब हम पढ़ेंगे कि अगर हमें किसी भी transistor की वर्किंग देखनी है, अब हमारे पास दो किस्म के transistor है, या तो pnp transistor या npn transistor. बट जो हमारे transistor में अगर हम देखेंगे कि ये हमने एक transistor लिया है, मान लो npn transistor लेंगे, तो बायासिंग रूल्स हमें क्या कहते हैं? बायासिंग रूल्स हमें कहते हैं कि जो emitter और base का जंक्शन होगा, यानी कि ये वाला जंक्शन, इसे हमेशा फॉरवर्ड मोड में रखना है, यानी कि P को हमेशा पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ना है और N को हमेशा नेगेटिव टर्मिनल के साथ जोड़ना है। और ऐसे ही जो collector और base के दरमियान जो जंक्शन होगा उसे हमेशा रिवर्स मोड में लाना है, यानी कि उस वक्त N किसके साथ होगा, N होगा पॉजिटिव के साथ और जो ये P है वो P होगा नेगेटिव के साथ ज्वाइन। तो तब जाके हम एक राइट पोलैरिटी देते हैं एक transistor को, जिस वजह से हमें आउटपुट मिलता है फ्रॉम this transistor. तो अब हम पढ़ने जा रहे हैं action and working of a transistor. इससे पहले मैं उसे एक्सप्लेन करूंगा, मैं पहले डायग्राम बना के रखूंगा ताकि आप लोगों को आसान हो जाए कि वर्किंग जो होगी उसकी वो पढ़ना। तो अब हम पढ़ेंगे एक्शन और working of a transistor. तो पहले ही बता दिया है मैंने कि जो transistor biasing होगी वो हमेशा emitter और base, यानी कि हमने पहले देखेंगे action of an npn transistor, फिर बाद में देखेंगे action of a pnp transistor. तो अभी हमने लिया है npn transistor. तो npn transistor में ये हमारा emitter होगा, ये base होगी और ये हमारा collector टर्मिनल होगा। तो तीन टर्मिनल है। ऐसे भी बना सकते हैं कि जो हमारा npn transistor है, तो हमने पहले ही कहा था कि जो एरो हेड होगा वो हमेशा टुवर्ड्स emitter, यानी कि वो किस साइड होगा, एट emitter होगा। बट कैसे, इस वक्त हमारी जो base है वो पॉजिटिव है as compare to emitter, that is why it is from P to N। तो इसमें ऐसे होगा। तो ये हमारा base रही और ये रही हमारे collector टर्मिनल। तो तीन टर्मिनल्स है। अब कैसे जोड़ेंगे हम फॉर it is proper working. तो <coughs> जो हमारे यहाँ, जो यहाँ पे एक जंक्शन होगा, किस किस ने बनाया? N और P ने। तो इसे हम कहेंगे जो हमारा emitter और base जंक्शन है, और जो यहाँ पे जंक्शन बनाया base और collector ने, इसे हम कहेंगे क्या? Collector base junction. तो अब हमारे पास दो जंक्शन है। अब प्रॉपर बायासिंग के लिए क्या करना होता है, emitter base को हमेशा फॉरवर्ड बायास्ड मोड में लेना होता है। तो फॉरवर्ड बायासिंग मोड मीन्स कि हमें यहाँ से जो P है उसे पॉजिटिव टर्मिनल के साथ जोड़ना है, और जो हमारा N होगा उसे नेगेटिव टर्मिनल के साथ जोड़ना होगा। तो emitter इस वक्त किसके साथ होगा? नेगेटिव टर्मिनल के साथ, और जो P यानी कि base होगी वो पॉजिटिव टर्मिनल के साथ ज्वाइन होगी। अब इसके बाद अगर हम देखेंगे इस बैटरी को, यानी कि collector base junction, तो collector base junction हमेशा रिवर्स बायास्ड मोड में होना चाहिए। तो जो रिवर्स बायासिंग मोड होगा वो ऐसे होगा कि N को किसके साथ जोड़ना है? टुवर्ड्स पॉजिटिव टर्मिनल के साथ, और जो इसका P होगा इस वक्त P को किसके साथ जोड़ना है? नेगेटिव टर्मिनल के साथ। तो ऐसे हम बना सकते हैं, यानी कि जो हमारे डिवाइस रहेगा वो ऐसे काम करेगा। तो फॉर हमने अब प्रॉपर बायासिंग इसमें की है। कौन सी प्रॉपर बायासिंग की? emitter base जो है उसे हमने लिया फॉरवर्ड मोड में, यानी कि फॉरवर्ड बायासिंग हमने उसे दी, और collector base को रिवर्स बायास में, क्योंकि N को पॉजिटिव के साथ हमने ज्वाइन किया है और P को नेगेटिव के साथ, तो हमें मिली रिवर्स बायासिंग। तो अब दोनों यानी कि ऑपरेट करना स्टार्ट करेंगे। ऐसे अगर हम यहां देखेंगे तो emitter किसके साथ जुड़ा होगा? नेगेटिव टर्मिनल के साथ, और जो क्या होगा base that is positive वो इस वक्त P के साथ जुड़ी होगी, तो फॉरवर्ड बायास्ड मोड में आया। ऐसे ही अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे क्या करना है, नेगेटिव टर्मिनल, और जो N होगा उस किसके साथ जोड़ना है? पॉजिटिव टर्मिनल के साथ। तो ऐसे हमें मिली एक प्रॉपर बायासिंग। तो अब काम कैसे करता है, तो जो बैटरी से इलेक्ट्रॉन्स यहां निकल के आएंगे, तो यहां से पहले देखेंगे कि जो इलेक्ट्रॉन्स यहां पहुंच जाएंगे तो वो इलेक्ट्रॉन्स, बैटरी के जो इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं वो emitter से, यानी कि जिसमें एन टाइप है इस वक्त, तो उसमें इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा है, हैवी डोप्ड है, तो ये इलेक्ट्रॉन्स इन इलेक्ट्रॉन्स को रिपल्शन करेंगे। मान लो हमारे पास 100% करंट बन गया है, तो emitter के पास हमारे यानी कि जो नेगेटिव टर्मिनल्स आप बैटरी से इलेक्ट्रॉन्स आएंगे वो emitter से इलेक्ट्रॉन्स को रिपल करना स्टार्ट कर देंगे, जिस वजह से क्या होगा कि ये जो emitter base junction है इस emitter base जंक्शन की थिकनेस जो होगी वो कम होगी। क्यों कम होगी? क्योंकि इलेक्ट्रॉन इसे रिपेल करेंगे और ये होल्स इसे अट्रैक्ट करेंगे, जो पी में ज़्यादा होल्स होंगे वो इस वजह से डिप्लेशन लेयर की थिकनेस कम होगी। जिस वजह से अगर डिप्लेशन लेयर की थिकनेस कम हो गई तो इसका जो बैरियर पोटेंशियल वो भी कम होगा, क्योंकि यहाँ रिपल्सिव फोर्स ज़्यादा है तो बैरियर पोटेंशियल कम होगा, तो रेजिस्टेंस अपोजिशन करने की क्षमता इसमें कम होगी। तो due to this repulsive force ये इलेक्ट्रॉन्स कहाँ चले जाएंगे? From emitter to base. तो ये emitter से base की तरफ चलेंगे। बट base जो हमारी है it is P type, तो पी में ज़्यादा होल्स होते हैं, तो ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ होल्स के साथ कंबाइन होंगे, तो कोवालेंट बॉन्ड फिर से बनाना स्टार्ट होंगे यहाँ पे। तो पी में अगर हमारे पास 100% अभी emitter करंट था, यानी कि आई ई जो है emitter की करंट वो 100% थी, तो base जो होती है पहले ही कहा था it is less doped और जो इसकी थिकनेस होती है बहुत कम होती है। तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स अप्रॉक्सीमेटली हम कह सकते हैं कि 5% जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो इस base के होल्स के साथ कंबाइन होंगे और जिस वजह से थोड़ा base करंट बनेगा। यानी कि base में क्या होगा कि ये इलेक्ट्रॉन्स होल्स के साथ कंबाइन होंगे, जिस वजह से यानी कि 100% में मान लो 5% कंबाइन हो गए इलेक्ट्रॉन्स, किस में? यहाँ, यानी कि base में कंबाइन हो गए, जिस वजह से यहाँ स्मॉल करंट बनेगा, that is called base current. तो वो base करंट बाय कन्वेंशन हम ऐसे डिनोट करेंगे, आई बी ऐसे होगा। तो base करंट यानी कि 5% आप किस करंट से बना है? base करंट से। और जो बाकी 95% इलेक्ट्रॉन्स है, यानी कि जो 95% इलेक्ट्रॉन्स है वो कहाँ चले जाएंगे? वो collector में चले जाएंगे, क्योंकि collector में जो इलेक्ट्रॉन्स है यानी कि जो पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी है वो पॉजिटिव टर्मिनल इन इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट कर लेगा। तो करंट स्टार्ट हुआ तो ऐसे अगर हम देखेंगे फ्रॉम पॉजिटिव टू नेगेटिव, तो ऐसे इसका collector करंट भी होगा, यहाँ, यहाँ से पॉजिटिव ऐसे करंट होगा, क्योंकि it is connected to the positive terminal of battery, क्योंकि कन्वेंशनल करंट तो हम पॉजिटिव टर्मिनल से ले रहे हैं, तो that is why ये भी इस इनसाइड होगा और ये भी इनसाइड होगा। तो क्या हुआ कि जो इलेक्ट्रॉन यहाँ रिपेल हुए base के साथ, यानी कि base में 5% कंबाइन हुए, बाकी जो 95% थे वो इलेक्ट्रॉन्स collector में पहुंच गए, क्योंकि collector का मेन काम होता है टू कलेक्ट these. तो ये बा-, जो, जो बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल है रिवर्स बायसिंग मोड में, तो वो उन इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करेगी, जिस वजह से करंट फ्लो होना शुरू होगा। तो इस वजह से जो emitter करंट आई वो ऐसे फ्लो होगा। तो क्या हुआ, तो जिस वजह से जो 95% इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं टुवर्ड्स पॉजिटिव टर्मिनल, तो न्यूट्रलाइज हो रहे हैं यहाँ पे, बट वहाँ से इस जो फॉरवर्ड बायसिंग मोड में बैटरी है तो वो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पहुँच रहे हैं, वो किस में जा रहे हैं, emitter में, base के साथ थोड़े कंबाइन होते हैं तो बाकी जो बचते हैं वो collector की तरफ पहुँचते हैं। तो इस तरह से इसमें एक कंटिन्यूअस फ्लो ऑफ करंट, यानी कि ऐसे एक continuous flow of current start होगा। अगर हम कहेंगे कि आई जो है हमारी base करंट थी, आई हाँ emitter करंट थी, आई बी जो हमारी है it is a base current, और जो यहाँ मिलेगी आई सी वो collector करंट है। तो अब हम क्या लिखेंगे कि जो हमारी emitter करंट है वो किसके बराबर होगी, वो तो base करंट के बराबर होगी प्लस collector करंट। या हम ऐसा भी कहेंगे कि जो हमारा base करंट है यानी कि आई बी, तो आई बी जो है it is difference between emitter current and collector current. तो ऐसी एक रिलेशन आएगी हमें यहां से, यानी कि जो हम देख रहे हैं कि एक्शन, एक्शन में क्या हुआ कि यहां से इलेक्ट्रॉन्स आए, इलेक्ट्रॉन्स ने emitter में इलेक्ट्रॉन्स को रिपल किया, जिसकी वजह से वो base में थोड़े कंबाइन हो गए, कोवालेंट बॉन्ड्स बनाए, बाकी जो बचे वो कहाँ चले गए, collector में, क्योंकि collector कनेक्टेड है पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी के साथ, तो ऐसे वो इन्हें अट्रैक्ट कर लेगा, न्यूट्रलाइज होगा यहाँ पे इफेक्ट, यहाँ से फिर इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं। तो बाय कन्वेंशनल करंट की डायरेक्शन कैसे होगी, कन्वेंशनल करंट collector से ऐसे होके गुजरेगा यहाँ emitter से, तो ऐसे करंट फ्लो होगा। तो इसमें रिलेशन कौन सी है होगी, यूज होगी, यानी कि जो emitter करंट होता है वो हमेशा होता है base current plus collector current, या हम कहेंगे कि जो base करंट होती है it is difference between the emitter current and the collector current. तो ऐसे ही ये भी सेम है, तो ऐसे ही इसमें भी काम होगा, यानी कि ये ऐसे वर्क करेगा। अगर हम इसी को अब कहेंगे कि अब ये npn transistor नहीं है बल्कि pnp transistor है, तो अगर हम इसे अब pnp transistor बना लेंगे तो क्या करना है हमें, मान लो अब हमने इसी को चेंज किया कि ये एक pnp transistor है, तो अब क्या करना है, अब फॉरवर्ड बायस यानी कि emitter base को फॉरवर्ड बायसिंग देनी है, तो यहां इस वक्त ये पॉजिटिव, ये बैटरी जो होगी इसे चेंज करना है, यानी कि अब P को पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी के साथ जोड़ना है और जो N रहेगा उसे नेगेटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी के साथ जोड़ना है। और जो यहाँ रिवर्स बायसिंग मोड में होगा, तो रिवर्स बायसिंग मोड में क्या करेंगे हम, अब जो P है उसे नेगेटिव टर्मिनल के साथ जोड़ना है और जो N है उसे पॉजिटिव टर्मिनल के साथ जोड़ना है। तो फिर से हमने प्रॉपर बायसिंग दी इसे, यानी कि फिर से हमने क्या किया कि आप P को पॉजिटिव से ज्वाइन किया तो ये और N को नेगेटिव, तो अब ये फिर से फॉरवर्ड बायस मोड में आया क्योंकि ये pnp transistor है, और P को नेगेटिव और N को पॉजिटिव, तो अब ये रिवर्स बायसिंग मोड में आ गया है। ऐसे ही अब ये काम करेगा। तो अब यहां क्या होगा कि इस N को चेंज करना है, अब हमारे पास क्या है pnp transistor.
तो यहाँ क्या होगा कि ये जो एरो है, इस एरो की डायरेक्शन चेंज होगी, क्योंकि ये अब emitter से किस की तरफ जाएगा, base की तरफ, क्योंकि अब emitter ज़्यादा पॉजिटिव है विथ रेस्पेक्ट टू base, क्योंकि अब base नेगेटिव टर्मिनल से ज्वाइन है और अब इस वक्त ये पॉजिटिव टर्मिनल बना, ये नेगेटिव टर्मिनल। और यहाँ पे क्या होगा, इसका उल्टा कि अब ये पॉजिटिव टर्मिनल बना और ये बने नेगेटिव टर्मिनल। तो that is why अब ये फॉरवर्ड बायस में आया, ये रिवर्स बायस में, ऐसे ही फॉरवर्ड और रिवर्स बायस। अब क्या होगा, इसमें भी रिलेशन सेम रहेगी, क्योंकि अब यहाँ से पॉजिटिव चार्जेस आ रहे हैं तो P में ज़्यादा होल्स होते हैं, तो जब होल्स को ये रिपल्शन कराएगा, N में क्या होंगे, अब इलेक्ट्रॉन्स होंगे, तो इन इलेक्ट्रॉन्स के साथ ये कंबाइन होंगे, और जो फिर से P है हमारा उसमें क्या होंगे, फिर से होल्स ज़्यादा होंगे। तो क्या होगा कि जब ये होल्स जो पॉजिटिव टर्मिनल से पॉजिटिव चार्जेस आ रहे हैं वो इन होल्स को रिपेल करेंगे, base के साथ 5% कंबाइन होंगे, जो बाकी 95% होल्स बचेंगे वो जाएंगे किसमें, collector में, क्योंकि collector का जो नेगेटिव टर्मिनल है इस वक्त वो इन पॉजिटिव चार्जेस को अट्रैक्ट करेगा, न्यूट्रलाइज इफेक्ट होगा, फिर से कंटिन्यूअस फ्लो ऑफ चार्जेस बनेगा, तो जिस वजह से ये npn transistor ऐसे काम करेगा। तो अब इसमें क्या देखना है कि जो हमारी फॉरवर्ड बैटरी होती है ये, यानी कि V B E, V E B, यानी कि जो बैटरी हम अप्लाई कर रहे हैं emitter base junction को, और जो ये हमारी होगी वी सी ई, यानी कि जो बैटरी हम collector और base V C B collector base junction को देते हैं। तो इनमें फर्क क्या होता है कि जो वी सी बी होती है, यानी कि जो बैटरी हम collector और base जंक्शन को देते हैं उसकी जो वोल्टेज होगी, यानी कि कितने वोल्टेज पोटेंशियल देगी, वो ज़्यादा होनी चाहिए जो हम emitter और base जंक्शन को बैटरी देते हैं, यानी कि इसकी वोल्टेज ज़्यादा होनी चाहिए एज कंपेयर टू this. क्यों होनी चाहिए? क्योंकि इसका काम होता है या तो इन होल्स को अट्रैक्ट करना, या जब हमने देखा था npn transistor में इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करना, क्योंकि इसका मेन काम होता है तो अट्रैक्ट these, चाहे इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करना होता है या होल्स को अट्रैक्ट करना होता है, तो जिस वजह से हम इसे हमेशा ज़्यादा लेते हैं, इसकी वोल्टेज ज़्यादा होती है, मतलब इसकी पोटेंशियल डिफरेंस जो होती है, मान लो अगर हम इस बैटरी को 40 वोल्ट्स लेते हैं तो इस बैटरी को हम 50 वोल्ट्स लेते हैं, क्योंकि इसका मेन काम होता है to generate an attractive force, जिस वजह से ये जल्दी आ जाए और इसमें कंटिन्यूअस फ्लो ऑफ करंट हो। तो ये था यहाँ तक transistor. इसमें हमने टर्मिनोलॉजी पढ़ी, कैसे प्रॉपर biasing देते हैं हम इसे और कैसे एक transistor काम करता है, चाहे वो npn transistor हो या pnp transistor हो। तो उम्मीद करते हैं यहाँ तक आप लोगों को सब समझ में आया होगा। अगर कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट्स में कह देना।